नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रीजनिंग के दोस्तों पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो बार बार आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों रीजनिंग में कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो हमेशा एग्जाम में रिपीट होते हैं, उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में हम शामिल किए हैं। और दोस्तों इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में हम आपको बहुत ही आसान तरीका भी बताएंगे ताकि रीजनिंग के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए दोस्तों आपको पेन उठाने की जरूरत न पड़े। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए दोस्तों आप सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा और नोट जरूर करिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों पहला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है। आसान तरीका बता रहा हूं, एक बार प्रश्न को दोस्तों ध्यान से पढ़िए। और एक बात और बता दूं दोस्तों, वीडियो को पॉज करके आप अपने आप से भी सॉल्व करने का प्रयास पहले जरूर करिएगा, उसके बाद देखिएगा, ठीक है। क्या करना है, वीडियो को पॉज करना है, एक बार प्रैक्टिस के तौर पर यह आपको देखना है कि क्या आप इस प्रश्न को सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं, और लास्ट में कमेंट करके भी जरूर बताइएगा इन पांच प्रश्नों में से आपके कितने प्रश्न सही हुए। तो देखिए क्वेश्चन बोल रहा है दोस्तों, यदि छह सौ चौरासी बराबर एक सौ बत्तीस और नौ सौ सत्तर बराबर पाँच सौ छियालीस तो सात चार सौ अठहत्तर प्लस छः सौ नौ बराबर क्या होगा, ये पूछ रहा है। देखिए जब कभी भी ऐसे क्वेश्चन आएगा तो आप इसको सोचेंगे कैसे। आप ये एक तो ये सोच सकते हैं छः सौ चौरासी को एक सौ बत्तीस कैसे लिखा है और नौ सौ सत्तर को पाँच सौ छियालीस कैसे लिखा है, ये चीज़, ठीक है, ऐसे आप सोचेंगे। लेकिन देखिए ध्यान दीजिएगा, छः सौ चौरासी को एक सौ बत्तीस अगर हम कोई संख्या घटाए उतना ही संख्या दोस्तों इस इसमें नौ सौ सत्तर में से भी घटाएंगे तो पाँच सौ छियालीस होना चाहिए। तो आपको दोस्तों यहाँ पे पूरा घटा के चेक करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप यहाँ पे चार में से दो घटाएंगे तो क्या होगा, इकाई अंक पे दो आएगा। लेकिन यहाँ पे दोस्तों देखेंगे जीरो में से छः जाएगा, नहीं जाएगा तो एक हासिल लेंगे, दस में से छः जाएगा चार, यहाँ पे इकाई अंक पे चार आ रहा है, दो और चार ये समान नहीं घट रहा है, यानी कि आप ऐसे पूरा घटाने की जरूरत नहीं है, यानी समान जब संख्या नहीं घट रहा है तो प्रश्न को हम ऐसे सॉल्व नहीं करेंगे। तब कैसे सॉल्व करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ये तरीका अपनाएंगे। देखिए आप क्या करेंगे, ये देखेंगे कि ये छः को क्या लिखा है दोस्तों, एक लिखा है, आठ को क्या लिखा है, तीन लिखा है, चार को दोस्तों क्या लिखा है, दो लिखा है। इस प्रकार से आपको देखना है, ठीक है। नौ को क्या लिखा है दोस्तों, पांच लिखा है, सात को क्या लिखा है, चार लिखा है, जीरो को क्या लिखा है, छः। इसी प्रकार से आपको क्या करना है, ये देखना है। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे चार सौ अठहत्तर प्लस छः सौ नौ का मान पूछ रहा है तो ये चार है, ठीक है। तो देखिए चार के लिए क्या लिखा है, चार कहाँ पे है, यहाँ पे। तो देखिए चार के लिए लिखा है दोस्तों दो, तो यहाँ पे हम लिख देंगे चार के लिए दो। उसके बाद से क्या है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा सात है। अब देखिए सात के लिए क्या लिखा है दोस्तों, नौ सौ सत्तर में देखेंगे सात यहाँ पे है, तो यहाँ पे लिखा है चार, तो यहाँ पे सात के लिए क्या हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा। फिर क्या है दोस्तों, यहाँ पे चार सौ अठहत्तर में आठ है, तो आठ के लिए दोस्तों क्या होगा बताइएगा, आठ देखिए यहाँ पे है दूसरा, तो इधर से हो जाएगा दूसरा तीन, तो यहाँ पे हो जाएगा तीन, ठीक है। फिर क्या बीच में प्लस है तो प्लस कर लेंगे। फिर उसके बाद से क्या है दोस्तों, छः है, ठीक है। अब छः के लिए क्या लिखेंगे, ध्यान दीजिए, आपको बस कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे इसी में ढूंढना है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए छः सौ चौरासी है, छः के लिए क्या लिखा है दोस्तों, एक लिखा है, तो यहाँ पे हो जाएगा एक, ठीक है। इसी प्रकार से आगे क्या है दोस्तों, जीरो है ना। अब ध्यान दीजिएगा जीरो के लिए क्या लिखा है, नौ सौ सत्तर में देखेंगे जीरो है, तो जीरो के लिए लिखा है छः, तो यहाँ पे लिख देंगे दोस्तों छः, ठीक है। उसके बाद से क्या है दोस्तों, नौ है, नौ है तो नौ के लिए देखिए कहाँ है, नौ सौ में नौ है और इसके लिए क्या लिखा है दोस्तों, पाँच लिखा है, तो यहाँ पे लिख देंगे हम पाँच, ठीक है। अब देखिए जोड़ना है, कितना जोड़ना है दोस्तों, दो सौ तैंतालीस और कितना दोस्तों एक सौ पैंसठ जोड़ना है, ठीक है। तो जोड़िए, तीन और पाँच जोड़ेंगे तो आठ, छः चार दस का जीरो हासिल एक, दो एक तीन एक चार, जोड़ने पे क्या आया दोस्तों चार सौ आठ, यही आंसर हो जाएगा। यानी चार सौ अठहत्तर प्लस छः सौ नौ बराबर क्या होगा, चार सौ आठ होगा। देखिए चार सौ आठ किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप का दोस्तों प्रश्न है, इसे आप नोट जरूर करिए, ठीक है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आसान तरीका बता रहा हूँ, पहले ध्यान से पढ़िए प्रश्न को और एक बार अपने आप से भी सॉल्व जरूर करिए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है दोस्तों, नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताएं, वेन डायग्राम बताना है कि किसका दोस्तों बनाना है, यहाँ पे पृथ्वी, आकाशगंगा और ब्रह्मांड के बीच, ठीक है। तो आपको ये बस सोचना है कि पृथ्वी क्या होता है। देखिए वेन डायग्राम के आप कभी भी दोस्तों प्रश्न सॉल्व करिए तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो तीन शब्द दिए हैं ना, पृथ्वी, आकाशगंगा और ब्रह्मांड, आपको ये देखना है कि ये एक दूसरे से कैसे संबंधित है, इनके आपस में रिलेशन कैसा है। कहने का मतलब है आप ऐसे सोचेंगे पृथ्वी पता है आपको, आकाशगंगा, ठीक है, ब्रह्मांड, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। ब्रह्मांड के अंतर्गत क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ये ब्रह्मांड के अंतर्गत आकाशगंगा आ जाएगा और आकाशगंगा के अंतर्गत क्या होगा, पृथ्वी होगा। तो इसको आप क्या करेंगे दोस्तों, वेन डायग्राम से कैसे प्रदर्शित करेंगे। देखिए वेन डायग्राम से प्रदर्शित करने के लिए ना आपको ये देखना है किसके अंतर्गत क्या आ रहा है, ठीक है, किसके अंतर्गत क्या आ रहा है। कहने का मतलब है पृथ्वी क्या है, किसके अंतर्गत आएगा, आकाशगंगा किसके अंतर्गत आएगा और ब्रह्मांड किसके अंतर्गत आएगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, हम आपको समझा रहे हैं, पहले एक बार अच्छे से समझिए। देखिए इसको वेन डायग्राम से ऐसे प्रदर्शित करेंगे। सबसे पहले आप क्या करेंगे दोस्तों, ब्रह्मांड का बनाएंगे, ठीक है। ब्रह्मांड के अंतर्गत क्या आएगा दोस्तों, आकाशगंगा आएगा, ठीक है। आकाशगंगा के अंतर्गत क्या आएगा, पृथ्वी आएगा, यानी इस प्रकार से इसका वेन डायग्राम बनेगा, ठीक है। देखिए इस टाइप से किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में दिया है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और एक बात और बता दूं दोस्तों, क्वेश्चन आपको अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए दोस्तों। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिए दोस्तों, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए ताकि आगामी एग्जाम के लिए जितने भी हम इंपॉर्टेंट वीडियो दें उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। और आपके पास दोस्तों जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप है उस ग्रुप में इस वीडियो को शेयर आप लोग जरूर करिएगा। चलिए देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन देखिएगा। तीसरा क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत आसान तरीका बता रहा हूँ, देखिएगा पूछा गया प्रश्न है, एक बार वीडियो को पॉज करके अपने आप से भी सॉल्व करने का प्रयास जरूर करिएगा ऐसे प्रश्न, क्योंकि हम आपको पहले भी कराए हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, ए और बी बच्चे हैं सी के, यदि सी माता है बी की किंतु ए पुत्री नहीं है सी की, तो सी और ए में क्या संबंध है। तो आपको क्या बताएं दोस्तों, ऐसे प्रश्नों के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा डायग्राम बनाना है। यहाँ पे कह रहा है ए और बी बच्चे हैं सी के, किसके बच्चे हैं दोस्तों, सी के। कौन बच्चा है दोस्तों, ए भी बच्चा है और बी भी बच्चा है। बी बच्चे का मतलब यहाँ मेल फीमेल ना समझिएगा दोस्तों, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, बेटा बेटी ऐसा कुछ भी ना समझिएगा। बच्चे का मतलब यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों होते हैं। आप सुने भी होंगे कुछ लोग बोलते हैं मेरे दो बच्चे हैं, ठीक है, दो बच्चे हैं मतलब दो बेटा नहीं हो सकता है, दो बेटे ही हो या दो बेटी भी हो या एक बेटा एक बेटी हो, इस तरह से भी हो सकता है, ठीक है। बच्चे को मतलब किस में रखेंगे, सिंगुलर और प्लूरल, जो नहीं सॉरी मेल और फीमेल में आप काउंट उसे ना काउंट करिएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे अब आपको समझ में आ गया सी के क्या है दोस्तों, दो बच्चे हैं, कौन कौन, ए और बी, ए और बी बच्चे हैं सी के। फिर आगे देखिएगा बोल रहा है यहाँ पे यदि सी माता है बी की, किसकी माता है दोस्तों, सी माता है, माता है तो ये क्या कर देंगे दोस्तों, माइनस, ठीक है। सी माता है बी की, किंतु ए पुत्री नहीं है सी की, ए पुत्री नहीं है तो ये क्या हो जाएगा, ए पुत्र होगा, पुत्री नहीं है क्योंकि इसके बच्चे ही तो हैं, पुत्री नहीं है तो पुत्र होगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा है, यहीं पे ज़्यादातर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, किंतु ए पुत्री नहीं है सी की, तो सी और ए में क्या संबंध है, तो बताइए क्या संबंध है, सी क्या लगेगी, माता लगेगी, और ए क्या लगेगा, पुत्र लगेगा। माता और पुत्र का संबंध है ए सी और ए में, ठीक है। क्या संबंध है दोस्तों सी और ए में, माता और पुत्र का। देखिए माता और पुत्र किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन ये है दोस्तों, नीचे दो शब्द दिए गए हैं, इन शब्दों के अक्षरों का प्रयोग करके निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है। यहाँ पे दो शब्द कौन कौन से हैं दोस्तों, एक है phrase P H R A S E और दूसरा इलेट, यहाँ पे ई एल ए टी ई। अब आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे देखिए लिखा है रेस्पेक्ट, तो आपको ये देखना है क्या दोस्तों यहाँ पे जो फ्रेज है P H R A S C और इलेट है जो ई एल ए टी ई, क्या इसके अक्षरों का प्रयोग करके हम रेस्पेक्ट बना सकते हैं। तो आपको ये देखना है ना, आर है फ्रेज में तो देखेंगे आर है, ऐसे आपको ढूंढना होता है। आप नहीं ढूंढना चाहते हैं तो एक बार पढ़ लीजिए R E S P E C T, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेज है और रिलेट है, तो यहाँ पे देखेंगे इसमें रिस्पेक्ट में क्या है दोस्तों, सी है, लेकिन ऊपर देखेंगे फ्रेज और इलेट में कहीं भी दोस्तों, ठीक है, फ्रेज और इलेट में कहीं पे भी सी नहीं है। जब सी दोस्तों नहीं है तो ये नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। फिर आगे देखेंगे यहाँ पे क्या लिखा है दोस्तों, पास्ट्री लिखा है, तो यहाँ पे आपको देखेंगे P A S T R Y, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो यहाँ पे वाई है तो देखेंगे दोस्तों ऊपर किसी में वाई है, फ्रेज में वाई है या इलेट में वाई है, नहीं है, तो ये भी नहीं बनाया जा सकता है। आप ऐसे क्या करेंगे, मोटा मोटी एक बार पढ़ेंगे, आपको एक एक अक्षर ढूंढेंगे तो टाइम लगेगा। फिर उसके बाद से दोस्तों एस फॉल्ट है, ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों देखिए तीसरा, दो तो गलत हो गया है आपका, पहला और दूसरा, यहाँ पे एस फॉल्ट है, तो एस फॉल्ट में देखिए क्या है दोस्तों, ए है एस है, तो इसमें देखिए ए है एस है पी है एच है, पी है एच है, ए है एल है, तो ए है एल है, यहाँ पे देखेंगे टी है, यहाँ पे टी भी है, यानी एसफॉल्ट दोस्तों जो यहाँ पे शब्द है ये फ्रेज और इलेक के अक्षरों से बनाया जा सकता है, तो यही ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे एलिवेट है तो देखेंगे दोस्तों यहाँ पे एलिवेट में भी है लेकिन किसी में अन्य नहीं है, तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। आप चाहें तो इसे भी जाँच कर सकते हैं, बस आपको इस टाइप के प्रश्नों में ढूंढना होता है अक्षर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। एक बात और बता दूं दोस्तों, अगर आप मैथ बेसिक से जीरो लेवल से और चैप्टर वाइज पढ़ना चाहते हैं तो सेकंड चैनल एग्जाम फिनिशर से जरूर जुड़ जाइएगा। एग्जाम फिनिशर का लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, लिंक पर क्लिक करके आप चैनल पर विजिट कीजिए या चाहे तो आप यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं एग्जाम फिनिशर। उस चैनल पर जाकर दोस्तों चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। उस चैनल पे दोस्तों बेसिक मैथ पार्ट वन से लेकर पार्ट फाइव तक हम कंप्लीट किए हैं, जिसमें सारे बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिए हैं। उस चैनल पे दोस्तों परसेंटेज की भी फुल क्लास चली है, तो उस चैनल से भी जुड़ के आप लोग लाभ जरूर उठाइए। चलिए चलते हैं दोस्तों अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया प्रश्न है, ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। आसान तरीका बता रहा हूँ, बहुत आसान तरीका, पहले एक बार पढ़िए पहले प्रश्न को कैसे सॉल्व करना है समझा रहे हैं। प्रश्न है दोस्तों, एक विशिष्ट कोड भाषा में बुक बी डबल ओ के को 86 तथा रीड आर ई ए डी को 56 लिखा जाता है। इस कोड भाषा में गुड जी डबल ओ डी को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो देखिए जब कभी भी दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आए सबसे पहले आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों आप क्या करेंगे, देखिए क्योंकि इस टाइप के बहुत से क्वेश्चन होते हैं और बहुत बार स्टूडेंट गलत भी कर दे सकते हैं। आप ऐसे भी काउंट कर सकते हैं वन टू थ्री फोर, चार को हम कुछ करके छियासी दोस्तों लिख सकते हैं, तो चार को हम छियासी नहीं लिख सकते हैं, और यहाँ पे भी चार है तो छप्पन क्या होगा, नहीं होगा, ठीक है। आप ऐसे सोचेंगे पहले, ठीक है, तो ऐसे नहीं होगा। तो तब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे हम नंबरिंग करेंगे। नंबरिंग कहने का मतलब है यहाँ पे बुक है, बी है, बी कितने नंबर पर दोस्तों आता है, तो बी दो नंबर पे आता है। फिर दोस्तों क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ओ है, ठीक है, ओ है तो ओ कितने पे आता है, पंद्रह पे आता है। फिर दोस्तों यहाँ पे ओ है तो ओ कितने पे आएगा, पंद्रह पे ही आएगा। फिर यहाँ पे ध्यान दीजिएगा के है तो के कितने पे दोस्तों आता है, ध्यान दीजिएगा आपको बढ़ना है, के ग्यारह पे आता है, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसको जोड़ेंगे, पंद्रह पंद्रह तीस, तीस दो बत्तीस, और बत्तीस में ग्यारह दोस्तों जोड़ेंगे तो क्या होगा, फोर्टी थ्री, तैंतालीस होगा। बत्तीस में दोस्तों ग्यारह जोड़ेंगे तो क्या होगा, तैंतालीस। इसे जोड़ने पे दोस्तों क्या आया, फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री को दोस्तों हम एटी सिक्स कर सकते हैं, हाँ, अगर हम इसको दो गुना कर दे तो, अगर दोस्तों हम इसको दो गुना कर दे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एटी सिक्स। यानी हम किए क्या है दोस्तों, पहले तो अक्षरों को नंबर लिखे हैं, नंबर सभी नंबरों को जोड़ के दो गुना किए। ठीक इसी प्रकार से आपको ये भी देखना है क्या ये रीड के साथ भी ऐसे हो रहा है कि नहीं।
रीड में आर है दोस्तों, आर कितने पे आता है, 18 पे आता है, ई कितने पे आता है, 5 पे आता है, फिर दोस्तों ए है 1 पे आएगा और डी है दोस्तों तो डी 4 पे आएगा, ठीक है। तो आप ऐसे जोड़िए 18, देखिए ध्यान दीजिएगा, 18 5 23, 23 1 24, 24 4 28, ठीक है, 28 है तो 28 को हम 56 किस प्रकार से करेंगे, तो 28 गुने 2 क्या हो जाएगा दोस्तों, 56, समझ रहे हैं। इसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पे गुड है। अब देखिए अब मिटा देते हैं, अब बस हम क्या करना है, हमें गुड को कोडिंग करना है, यानी कि गुड कितने को नंबरों को जोड़ना है, फिर दो गुना करना है, ठीक है। तो देखिए ज़्यादा कुछ नहीं है, ये जी दोस्तों कितने पे आता है, 7 पे आता है, ओ कितने पे आता है, 15 पे आता है, ये भी ओ है तो इसका भी 15 ही होगा और डी है तो 4 होगा। देखिए 15 15 30, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, 15 15 30, 30 7 37 और 37 4 41, जोड़ने पे क्या हुआ 41, 41 को क्या करेंगे दोस्तों, दो गुना करेंगे तो क्या होगा 82, बयासी होगा, बयासी इसका आंसर होगा। देखिए बयासी दोस्तों किस ऑप्शन में है, चारों ऑप्शन को दोस्तों जब देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी में आपको बयासी दिख रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। देखिए जितने भी दोस्तों इसमें हम क्वेश्चन कराए हैं सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, पूछे गए हैं, इसलिए दोस्तों आप सभी प्रश्नों को एक बार अपने आप से भी रिवाइज ज़रूर करिए, रिवीजन के तौर पर लीजिए, नोट भी ज़रूर करिए। और एक बात और बता दूं, कौन से एग्जाम के दोस्तों आप तैयारी कर रहे हैं, कौन से एग्जाम के लिए फॉर्म फिलअप किए, नीचे कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइए, ताकि उस एग्जाम का भी सिलेबस के जो है उसके अनुसार जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम वीडियो में शामिल कर सकें। और एक बात और बता दूं दोस्तों, SSC MAKER के द्वारा एक स्पेशल E-book भी लॉन्च की गई है। ये E-book दोस्तों आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस E-book में दोस्तों 1500 प्लस क्वेश्चन है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, उन्हीं प्रश्नों को दोस्तों इस E-book में शामिल किए हैं, ठीक है। तो इसे एक बार लेके आप जरूर पढ़िए। E-book कीमत मात्र फोर्टी नाइन रुपीज़ है और इसे लेंगे कहाँ से दोस्तों, इसका लिंक दोस्तों हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, लिंक पर क्लिक करके इसे जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपको डाउनलोड या पेमेंट करने में किसी प्रकार की समस्या होती है तो दोस्तों SSC MAKER का कस्टमर केयर नंबर है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। अब तक की दोस्तों ये बेस्ट E-book है, इसे एक बार लेकर आप जरूर पढ़िए। दोस्तों अगर आप रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो रेलवे एग्जाम के लिए हम फ्री में क्रैश कोर्स भी कराए थे। क्रैश कोर्स वाला वीडियो आपको कहाँ से मिलेगा दोस्तों, आप SSC MAKER चैनल पे है, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो railway reasoning क्रैश कोर्स के नाम से प्लेलिस्ट बना है, इसमें थर्टी एट वीडियोज है। रेलवे मैथ क्रैश कोर्स के नाम से भी प्लेलिस्ट बना है, इसमें भी थर्टी एट वीडियोज है। ये आपके रेलवे के सिलेबस के अकॉर्डिंग है, इसे एक बार जरूर देख लीजिएगा दोस्तों। इसमें सारे हम प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं। मन लगा कि दोस्तों अच्छे से प्रिपरेशन करिए, कहीं पर भी समस्या है तो कमेंट करके जरूर बताइए, समस्या का समाधान हम जरूर निकालेंगे, ठीक है। तो करना क्या है आपको, बस अच्छे से पढ़ना है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए, कितने प्रश्न सही किए ये भी कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।